बेटमा नगर की थाना परिसर में इस्तिस्री वट केशुर महाद्यों मंदीर में रविवार को वीधी विधान के साथ नौ श्रंगारित मंदीर में कलश इस्थापना की गई इसके साथ ही मंदीर में ध्वज, नंदी वगंटी सहीत अन्य इस्थापना भी की गई मंदिर के शिखर पर कलश और मंदिर में नंदी इस्थापना से पूर्व इनकी शोभायात्रा निकाली गई जो मंदिर परिसर से शुरू होकर अमबैटकर चुराहें होते हुए पुना थाना परिसर इस्तिश्री वटकेश्वर महादियो मंदिर पर समाप्त हुई जहां पुर्ण विधी विधान पूर्वाक यग्या हवन और पुजनकर मंदिर के ध्वजा के साथ शिकर पर कलश इस्थापना और मंदिर परिसर में नंदी महराज के इस्थापना की गई वहीं संध्या को यग्य की पूर्णा आउती के पश्चात आरती की गई और प्रसात वित्रण कर कन्या भोज का आईजन भी किया गया यग्याचारी पंडित विजय दूबे ने बताया कि साले बारा वर्षों से रुका मंदिर का यह प्राण प्रतिष्था महाँचो आज संपन हुआ बैटमा से राजेंद्र सुर्यवन्शी की रिपोर्ट बैबा के प्रमा आशिवास से सभी के सयोग से आज यह विशाल मंदिर बन कर तयार है और बाबा के कलस इस्थापना भगवान नंदी जी की स्थापना और ध्वजा का इस्थापना का कारिकम संपन हुआ है हुम लोगों के पूर्व जोका साड़े बारा सो बरत पूर्व जो जोती लिंग था आज उसकी प्रतिष्टा, प्राण प्रतिष्टा संपूर्ण न हुई, पूर्ण तरीके से प्राण प्रतिष्टा, संपूर्ण न हुई, नंदी की प्रतिष्टा, रजा रोहन और कलर, इस्तापना का आज कारी कम रहा और आज संपन न हुआ, ये साड़े बारा सो बरस पूर कुछ रुका ही रुका हुआ कर्मत था है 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 आप देख रहे हैं हमारा चैनल स्व 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भुलें